फ्रेंड्स वेलकम कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। अपने पार्टनर का नाम मन में सोचिए और जानिए कि आप दोनों की एनर्जी एक दूसरे के बारे में क्या है। कुछ सेकंड के लिए अपने पार्टनर का नाम लीजिए, अपने बारे में सोचिए, अपने रिश्ते के बारे में सोचिए एंड ये डिवाइन के टैरो कार्ड्स आपको बताएंगे कि आप दोनों की करंट एनर्जीज क्या हैं एंड नेक्स्ट इस रिश्ते में क्या हो सकता है। रीडिंग टाइमलेस है, जब भी देखेंगे ना तभी रेजोनेट करेगी, लेकिन जनरल है, कलेक्टिव है, सभी साइन, सभी जेंडर, सभी रिलीजन, सभी कास्ट के लोग इस रीडिंग को इक्वली देख सकते हैं। सेम जेंडर relationship में जो लोग हैं वो भी देख सकते हैं, मैरिड अनमैरिड सभी देख सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है सभी से रेजोनेट करे। अगर आपसे करे तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर से करें। So without much further ado let's start. देखते हैं फर्स्ट कार्ड क्या आया है, इंटीग्रेशन। ओ माय गुडनेस, आप इस रिश्ते में रीयूनियन एंड मैरिज चाहते हो। अब आप इस रिश्ते में फाइनल अपनी मंजिल चाहते हो। आप परेशान हो गए हो राहों में दौड़ते दौड़ते, मैनिफेस्ट कर रहे हो रीयूनियन या मैरिज को। आपकी एनर्जी इस टाइम ऐसी है कि आप क्वाइट बैलेंस हो, एंजल की काफ़ी ब्लेसिंग्स फील कर रहे हो और अब इस रिश्ते में रीयूनियन एंड मैरिज चाहते हो। कोई मैसी स्टफ नहीं चाहते, कोई in and out on and off का सिनारियो नहीं चाहते, कोई भी आ, ऐसी चीज़ नहीं चाहते जो आपके फेवर में नहीं है। अब आप सीधा फाइनल अपना गोल चाहते हो, फाइनल अपनी मंजिल चाहते हो, मैरिज एंड रीयूनियन चाहते हो और जिसके लिए आप क्वाइट बैलेंस हो और पेशेंटली वेट कर रहे हो। आपके पर्सन की एनर्जी है कि वो अभी भी मैरिज या रीयूनियन नहीं चाहते, वो गो विद द फ्लो चलना चाहते हैं। उन्हें लगता है कि मैरिज और रीयूनियन के लिए अभी परफेक्ट टाइम नहीं है, तो गो विद द फ्लो चलना चाहिए एंड मंजिल जहाँ, रास्ते जहाँ ले जाएं वहाँ पहुँच जाना चाहिए। आपके पर्सन की वाइब्रेशंस ऐसी हैं। Cancer, Pisces, Scorpio, four, thirteen, twenty two, thirty, twelve, twenty one, fourteen, twenty three, five, thirteen, thirty one, ये numbers Cancer, Pisces, Scorpio, Gemini, Libra, Aquarius, ये जोडियक साइन आप में से कुछ लोगों के लिए प्रोमिनेंट हो सकते हैं। ये है आप दोनों की म्यूचुअल एनर्जी। आप दोनों ही इस सफ़र में बेशक एक दूसरे से कनेक्टेड हो या फिर कनेक्टेड नहीं हो, अपने आप को अकेला, तन्हा और ऐसे पाते हो कि जैसे सब कुछ आप ही को करना है। एक दूसरे के साथ रहते हुए भी आप दोनों को ये एहसास नहीं हो पा रहा कि आपके साथ कोई है। आप दोनों ही लाइफ में अपने आप को काफ़ी अकेला महसूस कर रहे हो, लेकिन आपके पर्सन अभी कोई डिसीज़न नहीं लेना चाहते, गो विद द फ्लो चलना चाहते हैं और आप कहीं ना कहीं मन में ठान चुके हो, डिसीज़न ले चुके हो कि आपको इन्हीं से मैरिज करनी है या फिर इन्हीं से रीयूनियन करना है। ये है आपकी प्रेजेंट एनर्जी, ये आपके पर्सन की एनर्जी और ये आप दोनों की एनर्जी। टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी कुछ लोगों के लिए मोस्ट प्रोमिनेंट जोडियक दिख रहा है। Eight, seventeen, twenty six number prominent हो सकते हैं। इस relationship में बहुत कुछ चीज़ें सीक्रेट हैं, आपके पर्सन हो सकता है काफ़ी सिक्रेटिव हैं, खुल के बात नहीं करते, चीज़ों को छुपाते हैं, ढंग से नहीं बताते, ऐसी वाइब्रेशंस भी आ रही हैं जिसकी वजह से आप पहले इम्बैलेंस हो जाते थे, लेकिन प्रेजेंट एनर्जीज में आप काफ़ी मेच्योरली थिंग्स को हैंडल कर रहे हो, ठीक है। One card again for your person. Wow, आपके पर्सन भी आपकी कंपनी में रहते रहते पहले से काफ़ी मेच्योर हो गए हैं और भगवान ने चाहा तो बहुत जल्दी आप लोगों की शादी भी हो जाएगी। Two eleven nineteen twenty and twenty nine आप लोगों के लिए प्रोमिनेंट नंबर हो सकते हैं। आप दोनों का क्या फ्यूचर है? हीलिंग, डिवाइन की ब्लेसिंग से आपका रिश्ता हील हो रहा है और next three to four months में आपके रिश्ते में पॉजिटिव चेंजेस आने शुरू हो जाएंगे। आपको मीनवाइल क्या करना चाहिए? आपको डेफिनेटली हर तरह की कन्फ्यूज़न से अपने आप को बाहर निकलना निकालना चाहिए। और ये कैसे करोगे? इनर वर्क से, मेडिटेशन से आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। Listen to your own intuition. ठीक है फ्रेंड्स, ये थी आपकी रीडिंग। अगर रेजोनेट की हो, पसंद आई हो तो please do like, share and comment. Thank you so much for watching. May God bless you and take care.